समय का सदुप्योग समय का सदुप्योग जो करता है उसी व्यक्ति को समय के साथ अच्छे परिणाम मिलते हैं ऐसा ही हुआ जब सोनू और वानी के एनिवल एक्जाम्स आने बाले थे अरे अब तक पढ़ रही हो चलो खाना खाते हैं बस थोड़ा सा प्रोजेक्ट बचा है नहीं किया तो टीचर डाटेंगी और अगले वीक से एक्सेम्स भी तो शुरू हो रहे हैं वानी बहुत ही महनती और समय का सदुप्योग करने वाली बच्ची थी जबकि उसका भाई सोनू बहुत ही लापरवा और शैतान बच्चा था हर काम कल पर टालता था तुम्हारा प्रोजेक्ट हो क्या? अभी से प्रोजेक्ट वो तो सिक्स पीरिड में देना है अभी भी दो पीरिड बचे हैं सोनू और वानी के मम्मी पापा हमेशा सोनू को वानी का उदाहरन देकर समझाते थे देखो सोनू बेटा अब तुम बड़े हो गए हो खेल के साथ साथ तुम्हें अपनी पढ़ाई पर भी ध्यान देना चाहिए हाँ मम्मी कल से पक्का सोनू समय का सदुप्योग करना अपनी बहन से सिखो देखो समय से पढ़ती है समय से खेलती है आज का काम कल पर कभी नहीं टालती आप देखना मैं भी कल से पक्का ऐसा ही करूँगा अभी जाओ खेलने प्लीज सोनू की लापरवाही दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही थी और आखिरकार एक्जाम्स के दिन भी नस्दिक आ ही गए सोनू वानी की परिक्षा में अब केवल दो दिन बाकी थे बच्चो अगले सोमबार से तो तुम दोनों की परिक्षाइं शुरू हो रही है न होब मन लगा कर पढ़ो और अच्छे से परिक्षा दो सोनू मुझे तुमारी बहुत चिंता हो रही है बेटा तुम हमेशा आज का काम कल पर टाल देते हो पढ़ाई कल पर नहीं टालना बानी की तरह सभी पार्ट समय से पढ़ लेना ठीक है अरे पापा परिक्षा में अभी पूरे दो दिन बाकी है मैं जहट से पढ़ लूँगा सब कुछ अभी तो मैं खेलने जा रहा हूँ जब तक खेलूँगा नहीं तब तक पढ़ाई भी समझ नहीं आएगी अरे वानी देखो ना कितना सुहाना मौसम हो रहा है आओ ना थोड़ी दिर खेल लेते हैं पढ़ाई तो बाद में भी कर सकते हैं जट से सब हो जाएगा हाँ मौसम तो सुहाना है लेकिन मुझे मेरा पाट पूरा करना है कल परिक्षा है इस मौसम में तो खेलने का मज़ा ही कुछ और है तुम पढ़ती रहो मैं तो चला खेलने कुछ देर बाद वानी ने देखा कि सुहाना मौसम धीरे धीरे आंधी तुफान का रूप ले रहा है और काले बादल गुमड रहे हैं मानो बारिश कभी भी हो सकती है बारिश का मौसम दे वानी को चिंता होने लगी कि अगर बारिश आ गए तो उसका पाठ कैसे पूरा होगा क्यूंकि बारिशों में अकसर घर की बिजली कट जाती है उसने सोनू को आवाज दे सोनू, सोनू, सुनो मौसम देखके लगता है बारिश होने वाली है शायद रात को बिजली भी कट जाए खेलना छोड़ो और आकर अपना पाट पूरा कर लो वन्ना कल परिक्षा में क्या लिखोगे चिंता मत करो वानी अभी तो दो पहरी हो रही है रात को बैटकर मैं फटाफट सब खतम कर लूँगा बिजली नहीं जाएगी बलकि बारिश के बाद पढ़ने में और मज़ा आएगा अच्छा मैं जाता हूँ, मेरी बैटिंग आ गई आदत सोनू गेर शाम तक खेलता ही रहा लेकिन उसकी चिंता तब बढ़ी जब अच्छानक से बारिश शुरू हो गई सोनू बुरी तरह घबरा गया और घर लोटा जहां आकर उसने देखा कि घर पर ही नहीं बलकि पूरे गाउं में बिजली नहीं है यहीं देखकर सोनू जोर-जोर से रोने लगा कल परिक्षा में मेरा क्या होगा मैंने तो एक पार्ट भी नहीं पढ़ा और अब तो बिजली भी नहीं है मैं तो फेलो जाओंगा मैंने कहा था ना अपना पार्ट समय से पढ़ लो मैंने तुमें एक हपते पहले ही कह दिया था कि समय पर पढ़ाई कर लेना लेकिन तुमें कभी कुछ समझ में नहीं आठा अब भोगो सौरी पापा अब मैं क्या करूँ काश मैंने साई समय पर अपने पार्ट पढ़ लिया होते उसे समझ आ गया था कि उसके लापरवाही की कारण उसके बास अब बढ़ने का समय बचा ही दिया भोने से अब कुछ नहीं होगा अब समझ आया कि सब तुमें क्यू समझाते थे अब रोना बंद करो और चलो मेरे साथ मैंने अपनी पढ़ाई समय पर ही पूरी कर ली थी मैं तुमें सारा पार्ट समझा दूँगी और याद भी करवा दूँगी चलो अगले दिन दोनों बच्चे खुशी-खुशी परिक्षा देने गए जो समय का करे सम्मान भविश्र में वो कहला आये महाल